नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में, जिसमें हम सॉल्व करने वाले हैं उनतीस सितंबर 2020 की WRKSHEET। और ये जो उनतीस सितंबर 2020 की WRKSHEET है बच्चों, इसके अंदर हम परिमेय संख्याओं की जमा और घटा समझने का प्रयास करेंगे। तो प्यारे बच्चों, हम सभी जानते हैं कि हम आठ को लिख सकते हैं आठ बटा एक, छः को लिख सकते हैं छः बटा एक, चौदह को लिख सकते हैं चौदह बटा एक और दो को लिख सकते हैं दो बटा एक। और ऐसे ही हम अगर आठ और छः को जमा करें तो चौदह आ जाता है और आठ में से छः को घटा करें तो दो आ जाता है। तो आठ जमा चौदह, आठ जमा छः चौदह, तो इसको हम लिख सकते हैं आठ बटा एक जमा छः बटा एक बराबर चौदह बटा एक। यानी कि अगर नीचे की संख्या बराबर हो तो हमें सीधे सीधे ऊपर की संख्याओं को जमा कर देना। जैसे तो आठ के बटे में भी एक था, छः के बटे में भी एक था, जब जमा किया तो आठ और छः को जमा करके हमने चौदह तो लिख दिया, ठीक है ना यहाँ पे, लेकिन जो नीचे वाली संख्या है उसको एक का एक ही रहने दिया। तो ये हमारा फॉर्मूला है कि यदि दो या दो से अधिक परिमेय संख्याओं के हर एक जैसे होते हैं तो हम इनको चिन्ह के अनुसार जमा करते या घटाते हैं और हर के स्थान पर वही संख्या लिख देते हैं। बस मिल गया हमें परिमेय संख्याओं को जमा या घटा करने का सूत्र। तो देखिए आपके सामने लिखा है कि शीला ने अपने जन्मदिन पर अपनी मम्मी को एक बटा केक और पापा को दो बटा एक आठ केक दिया। तो मम्मी और पापा को कितना केक मिला? तो एक बटा आठ जमा दो बटा आठ कितना हो गया? तीन बटा आठ। और शीला के पास अब कितना बचा? तो आठ बटा आठ में से तीन बटा आठ घटा कर दिया, कितना बचा? पाँच बटा आठ। तो रीटा ने एक चॉकलेट खरीदी जिसमें दस टुकड़े थे। रीटा ने शाम को दो टुकड़े दे दिए और मीना को तीन टुकड़े दे दिए। रीटा और मीना के पास कुल कितना भाग चॉकलेट है छायांकित कीजिए। तो बेटा दो बटा दस और तीन बटा दस, तो दो और तीन, यहाँ से ये दो गए, फिर ये तीन गए, तो कितने हो गए? पाँच। तो उत्तर कितना आ गया? उत्तर आ गया पाँच बटा दस। उत्तर आ गया आपका पाँच बटा दस। ऐसे ही आ गया कि रीटा के पास कुल कितना चॉकलेट बचा। तो देखिए रीटा के पास, रीटा ने ये ऊपर वाला हिस्सा तो चला गया, तो ये नीचे वाला हिस्सा बचा और ये कितना है? ये है पाँच, दस बटा दस घटा पाँच बटा दस, तो कितना बचा? पाँच बटा दस। वास्तव में ये बहुत आसान है, नीचे दिए गए चिन्हों को हल करें। तो बेटा दो बटा चार में से एक बटा चार गया तो कितना बचा? एक बटा चार।
ऐसे ही आगे करते हैं। चार बटा पाँच जमा तीन बटा पाँच, तो ये कितना हो जाएगा? चार, तो यहाँ तो चार हो गए और यहाँ तीन हो गए, तो ये हो जाएगा आपका चार बटा पाँच और तीन बटा पाँच, जिसका उत्तर होता है सात बटा पाँच। चलिए आगे देखते हैं फिर हम। तो ये हमने हिंदी मीडियम की WORKSHEET को तो सॉल्व कर लिया, इंग्लिश की भी देख लेते हैं। तो इंग्लिश में भी वो सेम चीज़ कहते हैं कि addition and subtraction of rational numbers. Dear student, as we know, eight को लिख सकते हैं एट अपॉन वन, सिक्स को लिख सकते हैं सिक्स अपॉन वन, फोर्टीन को फोर्टीन अपॉन वन और टू को two upon one. So eight plus six fourteen, eight fourteen क्या होगा, eight by one upon plus six by one, तो फोर्टीन बाई वन ये सेम होता है। यानी कि अगर मुझे फ्रैक्शन को ऐड करना है तो नीचे का नंबर मैं सेम लिख दूंगा, सिर्फ जो ऊपर का नंबर है उसको हम ऐड कर देंगे। If two and more rational numbers have same denominator, मतलब अपॉन में सेम है, then we add और subtract the numerators according to sign. तो न्यूमिनेटर का सिंपल साइन के हिसाब से उसको ऐड कर देते हैं। We can easily get the formula to add and subtract rational numbers. और ये फॉर्मूला बन गया ना हमारा ऐड एंड सब्ट्रैक्ट करना रैशनल नंबर्स को। एग्जाम्पल दिया हुआ है, Sheila gave one by one by eight piece of cake and two by eight piece of cake to her mother and father respectively on the occasion of her birthday. अब शीला का बर्थडे था तो शीला ने केक के बराबर आठ हिस्से किए, जिसमें से एक हिस्सा उसने अपनी मम्मी को दे दिया और दो हिस्सा अपने पापा को दे दिया। तो देखिए एक बटा आठ हिस्सा दिया मम्मी को, दो बटा आठ हिस्सा दिया पापा को, कुल कितना केक को बांट चुकी है? तो बांट चुकी है एक बटा आठ जमा दो बटा आठ यानी कि तीन बटा आठ। और अभी भी ये सफ़ेद वाले पांच हिस्से उसके पास बचे हैं, तो आठ बाय आठ टोटल हिस्से थे, तीन बाय आठ उसने बांट दिए हैं, तो कितना बचा? पाँच बाय आठ। ये पाँच बाय आठ वो है जो अभी भी शीला के पास है। चलिए आगे देखते हैं। अब है Rita bought a chocolate of ten pieces from which she gave two pieces to Shyam and three pieces to Meena. अब ये हमको सॉल्व करना है रीटा श्याम मीना के बारे में, तो इसको बड़ा कर लेते हैं ताकि हम आराम से सॉल्व कर पाएँ। लिखा है कि Rita bought a chocolate of ten pieces, तो रीटा ने दस पीस का एक चॉकलेट खरीदा, from which she gave two piece to Shyam, और उसमें से उसने दो पीस श्याम को दे दिए। मैं होता तो किसी को कुछ ना देता, लेकिन रीटा अच्छी लड़की है, उसने श्याम को दे दिए। And three piece to Meena, और तीन पीस मीना को भी दे दिए। क्या बचा इस लड़की के पास? अब ये दो और तीन, तो कितने हिस्से बांट चुकी है वो? ये पांच हिस्से तो वो बांट चुकी है, तो क्या बचा उसके पास?
टोटल कितना बांटा उसने? टोटल बांट दिया पाँच बटा दस। देखो ना, पाँच खाने ऊपर से काउंट कर लो। और नीचे टोटल चॉकलेट ही दस बटा दस, जिसमें से पाँच बटा दस अगर उसने बांट दिया तो क्या बचा? पाँच बटा दस बचा। इसको हाईलाइट भी करना पड़ेगा, अभी वरना नाराज़ हो जाते हैं। फिर है it is really too easy, let's solve the question below. बहुत ईजी है तो इस क्वेश्चन को नीचे सॉल्व करते हैं। क्या क्वेश्चन है? क्वेश्चन में उसने बोला कि दो बटा चार में से एक बटा चार को घटा करो। तो हमने कहा दो बटा चार में से एक बटा चार को घटा करेंगे तो एक बटा चार भी आएगा, समझ में? और ये अगर एक घटा कर दिया तो आपके पास सिर्फ एक हिस्सा बचा, तो इस एक हिस्से को आप चाहो तो ऐसे हाईलाइट भी कर सकते हो। फिर है आपका चार बटा पाँच जमा तीन बटा पाँच, तो सीधे सीधे हो गया सात बटा पाँच, जिसमें से आपका एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो मैंने इसको हाईलाइट कर दिया। तो बच्चों हमारी आज की दोनों WRKSHEET ओवर हो गई हैं। मुझे लगता है आपको सारी WRKSHEET समझ में आई होगी, हमने क्या किया, कैसे कैसे किया। तो बच्चों आपसे कल मुलाकात होगी फिर अब कल की WRKSHEETS के साथ। तब तक के लिए stay healthy and stay safe.